Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture videos लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का, जो हमने एक न्यू चैप्टर, बेहतरीन चैप्टर की शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 7 science and technology. और आप सोच रहे हो कि sir science and technology history में क्या कर रहा है, तो ऑलरेडी दो लेक्चर कंप्लीट हो चुके हैं और इस चैप्टर के अंदर Science & Technology भले इसका नाम है, लेकिन हम बात कर रहे हैं साइंस के हिस्ट्री के बारे में। तो हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं आज, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture videos होने वाला है। तो दोस्तों यार, आपको मैं याद दिलाना चाहूंगा कि ये चैप्टर Science & Technology भले ही इसका नाम है, लेकिन हम इसके हिस्ट्री के बारे में पढ़ रहे हैं कि Science & Technology का एक रोल रहा है हमारे इंडिया के डेवलपमेंट में। आफ्टर द इंडिपेंडेंस, जैसे हमें आजादी मिली तो हमें दो तीन चीज के ऊपर काफी ज्यादा फोकस करने की जरूरत थी कि हमारा बिजली उत्पादन कैसे होगा, यानी बिजली का प्रोडक्शन कैसे होगा, क्योंकि हर काम तो बिजली से होना, इलेक्ट्रिसिटी था ही नहीं हमारे पास, बहुत कम था, गिने चुने लोगों के पास इलेक्ट्रिसिटी होता था। तो पूरे इंडिया में इलेक्ट्रिसिटी गांव गांव को भी कैसे बिजली से जोड़ना है, ये एक टेक्नोलॉजी पॉइंट की बात है। तो ये कैसे होगा, ये सभी चीज सोचना। फिर उसके आगे मिसाइल्स का डेवलपमेंट हमने देखा, सैटेलाइट्स का देखा, ऐसे बहुत सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली थी। तो लेक्चर नंबर 2 तक अगर आपने नहीं देखा वीडियो तो प्लीज जाके चेकआउट कर लेना। साथ में आप प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो, क्योंकि प्लेलिस्ट में आपके बाकी के सब्जेक्ट्स पूरा कंप्लीट है, पूरा साइंस, पूरा math, history, geography, political science जितने भी बन चुके हैं सब कंप्लीट है। जाओ चेकआउट करो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो, कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करते रहो। और इन केस अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, काफी अच्छा लगेगा इंस्टाग्राम पे अगर आप मुझे फॉलो करोगे तो। और साथ ही में हमारा एक फैमिली बन जाएगा वहां पे इंस्टाग्राम पे भी, तो जरूर से फॉलो कर लेना। और वहां पे हम लाइव इंटरेक्शन करते हैं जिसमें आप मुझसे फेस टू फेस बातें कर सकते हो, तो मुझे जरूर से फॉलो कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये आईडी है मेरा। और दूसरा हमारे दो और चैनल है, आप जानते ही हो, तो प्लीज सपोर्ट करो और हमारे सेकंड चैनल जे आर टॉक्स और थर्ड चैनल जे आर व्लॉग्स को भी विजिट करो, पसंद आएगा देखने के बाद तो subscribe कर देना, ठीक है दोस्तों। बहुत ही क्वालिटी कंटेंट हमने डाले हुए वहां पे, ठीक है। आते हैं टॉपिक के ऊपर जो कि लेक्चर नंबर 3 है। तो सबसे पहले आज क्या पढ़ना है वो हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम लोग शुरुआत करेंगे आज जो हमें पढ़ना है। जैसे कि आपको याद होगा कि हमने रिएक्टर्स के बारे में पढ़ लिया था पहले लेक्चर में, और आपको अगर याद होगा कि हमने लेक्चर नंबर 2 में फिर मिसाइल मैन यानी डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने किस वजह से बहुत सारी चीजें डेवलप की, मिसाइल्स क्या क्या है वो हमने डिस्कस किया था। Akash missile, Nag missiles, Agni missile, space research, ये सब हमने डिस्कस कर लिया था। और आज हम बात कर रहे होंगे दोस्तों इसरो के बारे में। What do you mean by ISRO? ISRO is nothing but Indian Space Research Organisation. ये हमारा इसरो का फुल फॉर्म है, that is Indian Space Research Organisation. जैसे अमेरिका में नासा है, आपने नाम सुना होगा, नासा अलग अलग सैटेलाइट्स को लॉन्च करता है, वैसे हमारा इसरो है जो अलग अलग सैटेलाइट्स को और स्पेस रिसर्च प्रोग्राम्स को अंजाम देता है। और जैसे ही धीरे धीरे चीजें सक्सेस होने लगी यहाँ पे, तो बहुत सारी चीजें जो है इसरो के थ्रू लॉन्च होने लगी। तो Indian Space Research Organisation start हुआ था 1965 में, 15 अगस्त के दिन शुरुआत हुआ था दोस्तों, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1969। देखो कितना बेहतरीन साल है ये 1969, और इसमें इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। और यहाँ पे इनका मेन काम यही था कि किस प्रकार देश में मिसाइल्स, सैटेलाइट, ठीक है ना, स्पेस रिसर्च, ये सब चीज को बढ़ावा दिया जाए, क्योंकि बाकी कंट्रीज इजीली कर पा रहे थे, अमेरिका कर पा रहा था, इधर सोवियत यूनियन जिसको हम लोग आज के डेट में रशिया बोलते हैं वो कर पा रहा था। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हो पा रही थी, लेकिन हम नहीं कर पा रहे थे। लेकिन हमें भी वो चीज करके दिखाया, दुनिया को साबित किया कि हम भी कर सकते हैं। और इसका जो हेडक्वार्टर है, इसरो जो है, इसका जो मेन हेडक्वार्टर है वो आप जानते हो बैंगलोर में है। आज के दिन में इसको हम लोग बेंगलुरु के नाम से जानते हैं, उस टाइम पे बैंगलोर बोलते थे, आज के दिन में बेंगलुरु के नाम से जाना जाता है। और इसरो ने अपना बहुत सारा वर्क स्टेशन बनाया हुआ है, तो उसमें एक बहुत ही बेहतरीन स्पेस स्टेशन है जहां से रॉकेट्स वगैरह लॉन्च किए जाते हैं, सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं। वो है दोस्तों श्रीहरिकोटा। ये आपने नाम सुना होगा, आपने अगर वो मंगल वाली मूवी देखी होगी, मिशन वाली, ठीक है ना, श्रीहरिकोटा से ही उसको लॉन्च किया गया था। श्री, देखो यार स्पेलिंग में बार बार मिस्टेक कर दे रहा हूँ, ठीक है, पहले मैं लिख लेता हूँ, श्री हरिकोटा, ठीक है। This is a place, Sriharikota एक प्लेस है, एक जगह का नाम है। कहाँ पे है ये? आंध्र प्रदेश में है, ठीक है ना। और जहां पे सैटेलाइट्स और मिसाइल्स को लॉन्च किया जाता है, वहां से काफी ओपन स्पेस है, तो यहाँ से लॉन्च किया गया था। हमारा जो मंगल मिशन था उसको भी वहां से लॉन्च किया गया था। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हमने लॉन्च की। उसके बाद ये तो आपको समझ में आ गया इसरो के बारे में, लेकिन एक और चीज हमें पढ़ना है आज, जो कि है दोस्तों भास्कर के बारे में। क्या है भास्कर? तो Bhaskar one is nothing but a satellite, एक सैटेलाइट का नाम है भास्कर। देखो नाम, नाम बहुत यूनिक होते हैं हमारे इंडियन के सैटेलाइट्स के या फिर मिसाइल के, क्योंकि हम जो है इंसानों का नाम रखते हैं, बाकी देश जैसा नहीं कुछ भी नाम रख दिया, ठीक है। तो हम भास्कर वन जो है इंडिया ने लॉन्च किया था, हमारा रिमोट सेंसिंग एक्सपेरिमेंटल सैटेलाइट, जिसका मेन उद्देश्य यही था। और इसमें भी सोवियत यूनियन ने हमारी मदद की थी 1969 में, ठीक है। ये लॉन्च हुआ था 1969 में। सोवियत यूनियन जो आज, आज के डेट में रशिया है, उन्होंने हमारी मदद की थी। और इसका मेन काम यही था कि अर्थ के ऊपर घूमना और इसको ऑब्जर्व करना कि क्या-क्या चीजें अर्थ के ऊपर हो रही है। इसका मेन काम था कि सेंस करना, सेंसिंग टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस था ये जो सैटेलाइट था, ये सेंसिंग टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस था। और इंडिया क्या-क्या डेवलप कर पा रहा है, बहुत सारे, जैसे कि आ, कुछ चीजें अगर वो सेंस कर पाएगा, जैसे अभी अर्थ के ऊपर वो घूम रहा है, गोल गोल घूम रहा है, तो वो ऑब्जर्व करेगा कि पानी कहाँ पे, वाटर बॉडीज कहाँ पे, मिनरल डिपॉजिट कहाँ पे, मिनरल्स कहाँ पाए जा सकते हैं, ठीक है ना। या फिर वेदर फोरकास्टिंग जो होता है, यानी कि कब बारिश आ सकती है, कब तूफान आ सकता है, इस प्रकार का वेदर फोरकास्टिंग का भी जो काम है इस भास्कर के थ्रू किया जाता था, यानी कि ये सैटेलाइट के थ्रू ये सब चीजें होना पॉसिबल हो पाता था। फिर वो बहुत सारे फोटोग्राफ्स क्लिक करता था। हम देखते हैं ना आज के डेट में हम पृथ्वी का फोटोग्राफ देख पाते हैं, आज के डेट में हम लोग दूसरे ग्रह का स्पेस कैसा दिखता है उसका फोटोग्राफ हमारे पास है। तो वो फोटोग्राफ आया कहाँ से? कोई गया है क्या स्पेस में? ऑब्वियसली यस, गया है, स्पेस में गया है, रॉकेट गए हैं, मिसाइल्स गए हैं, आई मीन टू से आपके सैटेलाइट गए हैं। और वो सैटेलाइट क्या करते हैं? फोटो खींचते हैं, क्लिक करते हैं, कुछ चीज ऑब्जर्व करते हैं। तो ये जो है फोटो फोटोग्राफ्स भी क्लिक करता है, अलग-अलग मूवमेंट्स का, एनवायरनमेंट कैसा चेंज हो रहा है, एनवायरनमेंट में क्या-क्या इफेक्ट आ रहा है, डेवलपमेंट कैसा हो रहा है, किस प्रकार वेदर चेंज हो रहा है, ये सभी चीज के इंफॉर्मेशन जो है वो क्रिएट होते थे। ओशियंस कैसे फॉर्म, फॉर्म हो रहे हैं, ओशन करंट कैसे फ्लो हो रहा है, ये सभी चीज के जो रिपोर्ट है वो कहीं ना कहीं सैटेलाइट्स के थ्रू हमें पता चलता है। और आज हम बोलते हैं ना, हमें पहले ही पता चल जाता है अगर कोई भी खतरा होता है, जैसे साइक्लोन आने वाला है, तो हमें चार दिन पहले ही वार्निंग दे देते हैं कि यार ये साइक्लोन आने वाला है। तो किस वजह से आया, पॉसिबल कैसे हुआ, हमें कैसे पता चल गया, अंतर्यामी है कि हम लोग नहीं, हमारे पास सैटेलाइट्स है जो ये सब चीज को नजर रखे हुए हैं, तभी तो जो हमारी तीसरी आंख है वो कौन है, सैटेलाइट्स तो हैं। तो यही चीज हमें बताते हैं, पहले इन्फॉर्म इंफॉर्मेशन दे देते हैं कि हाँ हवा इस तरफ चल रहा है, मतलब इतने टाइम में वो यहाँ तक पहुंच जाएगा, इतने समय में वो वहां तक पहुंचेगा, इसका मतलब है कि लगभग तीन दिन के बाद तक वहां पहुंचेगा, मतलब तीन दिन के बाद खतरा है कि यहाँ पे साइक्लोन आ सकता है। ऐसे वो इंफॉर्मेशन देते हैं। और हमारे जो मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट होता है, मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट मतलब जो ये डिपार्टमेंट होता है जो देखरेख करता है वेदर के बारे में, तो इसको इन्फॉर्मेशन मिलती है, फिर वो लोग न्यूज वाले को बताते हैं, न्यूज वाले हमें बताते हैं। तो इस प्रकार जो है चीजें होती है। फिर साथ ही में 1981 में, कुछ ही समय के बाद 1981 में एक और यहाँ पे सैटेलाइट लॉन्च करते हैं जिसका नाम है भास्कर टू, ठीक है, वो भी लॉन्च किया जाता है सोवियत यूनियन से, ठीक है ना। तो भास्कर टू जो है ये भी हमारा एक सैटेलाइट है, इसको लॉन्च किया जाता है अगेन सोवियत यूनियन से। तो इस प्रकार जो है सैटेलाइट जो है लॉन्च किए जाते हैं। फिर एक और बहुत ही बेहतरीन सैटेलाइट है जिसका नाम है एप्पल। तो आप बोलोगे सर ये एप्पल कहां से आ गया, एप्पल आईफोन <laughs> वो नहीं है, एप्पल आईफोन नहीं है। एप्पल का एक फुल फॉर्म है, सबसे पहले मैं लिखूंगा, that is Ariane passenger, Ariane, ठीक है, एरियाने पैसेंजर, इसका मैं फुल फॉर्म लिख दूं सबसे पहले, एरियाने पैसेंजर पेलोड एक्सपेरिमेंट, ठीक है, payload payload experiment, this is the full form of this Apple, ठीक है। इसका काम क्या है, ये भी एक सैटेलाइट है, एरियाने पैसेंजर पेलोड एक्सपेरिमेंट। ये A for Ariane, P for passenger, P for pay, L for load, E for experiment, तो ये फुल फॉर्म हो गया इसका। और इसका काम क्या था कि ये पहला ऐसा फुल्ली बिल्ट सैटेलाइट था जो इसरो ने बनाया था और इसको लॉन्च किया था नाइनटीन्थ ऑफ जून 1981 में, 19 जून को इसको लॉन्च किया गया था 1981 में, ठीक है ना, एप्पल सैटेलाइट को। और इसका जो मेन काम क्या था, it is it was beneficial in the field of education, यानी कि पढ़ाई से रिलेटेड जो भी चीजें हैं वो इस सैटेलाइट के थ्रू पता चलती थी। यानी कि इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था वो था इमरजेंसी टेलीकम्युनिकेशन सर्विस को एस्टैब्लिश करना, यानी कि टेलीकम्युनिकेशन यानी कि smart mobile phones like call करना, टेलीकॉलिंग सर्विस, तो ये सब चीज को इस सैटेलाइट के थ्रू कनेक्ट किया गया था और ये बहुत ज्यादा सक्सेसफुल भी हुआ था। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट अगर बात करें तो एक और सैटेलाइट है बहुत फेमस, और ये फेमस इसलिए है क्योंकि इसका नाम में ही इंडिया है, ठीक है ना, तो इसको बोलते हैं इनसैट सैटेलाइट। इनसैट मतलब नाम में सैटेलाइट है। तो ये है दोस्तों इंडियन नेशनल सैटेलाइट, यानी कि इसका फुल फॉर्म है Indian national Indian national satellite, ठीक है। तो नाम में आप देखोगे इनसैट का मतलब I for Indian, N for national और एसएटी का मतलब है सैटेलाइट। तो इंडियन नेशनल सैटेलाइट इनसैट, तो इसकी uh, जो लॉन्चिंग हुई थी वो लगभग हुई थी ये सैटेलाइट वन बी। देखो इनका नाम भी बहुत सारे अलग अलग टाइप के होते हैं। तो ये जो है इनसैट, इनसेट वन बी, तो इनसेट वन बी नाम है इसका, ठीक है ना, ये आई नहीं है, ये वन है, ठीक है ना, one B, INSAT one B करके एक सैटेलाइट का नाम है। इसको लॉन्च किया गया था, कब किया था? अगस्त में 1983 में, 1983 अगस्त में इसको लॉन्च किया गया था ये सैटेलाइट को। और ये सैटेलाइट बहुत बड़ा एक रिवॉल्यूशन हमारे में लेके आया था, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सैटेलाइट था और इसके थ्रू हम क्या कर सकते थे, टेलीकम्युनिकेशन कर पा रहे थे। यानी कि अगर फॉर एग्जांपल दूरसंचार बोलते हैं ना हम लोग, टेलीफोन, तो टेलीफोन का डिस्कवरी हुआ था उस टाइम पे, यानी कि लोग अपने घर बैठे बैठे टेलीफोन में वो आता था ना टेलीफोन, वो वाला टेलीफोन, मोबाइल फोन की बात नहीं कर रहा हूं मैं, टेलीफोन की बात कर रहा हूं। तो टेलीफोन में नंबर डायल किया और फोन लग गया, कहीं पे हम बात कर सकते हैं। तो उस प्रकार का जो टेलीकम्युनिकेशन सर्विस एस्टैब्लिश कैसे होता है, सैटेलाइट के थ्रू होता है ना। तो ये सैटेलाइट था, it was responsible and it was very successful, जो हमें टेलीकम्युनिकेशन सर्विस में इस्तेमाल होता था। साथ ही में वेदर फोरकास्टिंग, कब बारिश होगी, कब तूफान आएगा, कब साइक्लोन आएगा, कब ये सब चीजें होगा, तो इसका पूरा इंफॉर्मेशन ये सैटेलाइट से मिलता था। साथ ही में स्पेस रिसर्च के अंदर, क्योंकि देखो जब ये सैटेलाइट घूम रहा है तो वो तो इंफॉर्मेशन दे रहा है, लेकिन साथ में वो स्पेस का भी इंफॉर्मेशन दे रहा है कि स्पेस में और क्या-क्या चीजें मौजूद है वहां पे, तो इसका भी इंफॉर्मेशन हो गया। और साथ ही में यही इनसैट सैटेलाइट इनसैट वन बी के वजह से आकाशवाणी पॉसिबल हो पा रही थी। आकाशवाणी क्या होता है? रेडियो। आपको पता है उस टाइम पे रेडियो काफी चलता था, तो रेडियो में एक प्रोग्राम आता था आकाशवाणी। तो आकाशवाणी जो होता था वो कहीं ना कहीं सैटेलाइट से कनेक्ट होता था, क्योंकि नॉर्मली क्या है आज के डेट में भी आप देखोगे कोई भी आप काम करते हो, जैसे आप इंटरनेट पे कुछ सर्च मार रहे हो, आप यूट्यूब पे जाके JR tutorial सर्च मारते हो, तो ये यूट्यूब पे जाके Jrtutorials सर्च मार रहे हो, वो कहीं ना कहीं वो भी एक तरीके से सैटेलाइट से ही फोरकास्ट हो रहा है। आप टेलीविजन देख रहे हो जिसमें सीरियल्स आ रहे, क्रिकेट आ रहे हैं, वो भी कहीं ना कहीं सैटेलाइट के थ्रू ही आपके थ्रू फोरकास्ट हो रहा है। यानी कि बीच में कौन है? सैटेलाइट है। सैटेलाइट नहीं होंगे तो ये सब कुछ नहीं चलेगा, सब बंद हो जाएगा। Television, mobile phone, smartphone, internet सब बंद हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं सैटेलाइट का एक बहुत बड़ा रोल है इसमें, ठीक है ना। ये सब चीज आप ध्यान में सकते हो। तो रेडियो स्टेशन हो गए, आकाशवाणी, ये सब चीज पॉसिबल हो पाया because of this satellite. And साथ ही में बहुत सारा मैकेनिज्म जो है इसका इस्तेमाल करके लोग अलग-अलग इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर पा रहे थे, क्योंकि यार ये सब चीजें सैटेलाइट की वजह से पॉसिबल हुआ। स्पेस में क्या है क्या नहीं है, पृथ्वी कितने नंबर का प्लेनेट है, कैसे पता चलता? कोई इंसान उड़ के जाता क्या, देखता कि हमारा पृथ्वी मर्क्यूरी, वेनस और मार्स के बीच में हमारा पृथ्वी आता है, मर्क्यूरी, वीनस, अर्थ आता है, फिर मार्स आता है। तो किसी ने जाके देखा क्या? यस। कैसे देख पाया? Because of the satellite. पहले सैटेलाइट को भेजा गया, फिर उसके बाद खुद आदमी इंसान रॉकेट में बैठ के गया, स्पेस शटल में बैठ के गया, तब जाके ये सब चीज पॉसिबल हुआ ना दोस्तों। क्लियर है? तो समझ में आ रहा होगा आप लोग को। फिर साथ ही में बहुत सारे डिजास्टर्स जो होते हैं वो सब चीजें इस सैटेलाइट के थ्रू पता लग जाता है, ठीक है। एरोप्लेन क्रैश हुआ तो उसका इंफॉर्मेशन मिल जाता है इस सैटेलाइट के थ्रू। फिर साथ ही में साइक्लोन्स है, तूफान है, आंधी तूफान है, स्टॉर्म हो, हो गया, ये सब चीज हो गया। और साथ ही में इस चीज का इस्तेमाल एडुकेशन के लिए भी किया जाता था, यानी कि जो चीज information educational point of view चाहिए इस सैटेलाइट के थ्रू इंफॉर्मेशन मिलता था। साथ ही में एक बहुत ही अच्छा यूज था इसका टेलीमेडिसिन। टेलीमेडिसिन के लिए इसका बहुत ज्यादा अच्छा इस्तेमाल होता था। तो what do you mean by telemedicine? Medicine तो आपको पता ही है, दवाइयां। टेली मतलब आप ऐसे एरिया में रहते हो, जैसे कि कोई बहुत सारे लोग ऐसे रूरल एरिया में रहते हैं जहां पे हॉस्पिटल सर्विस, मेडिकल फैसिलिटीज बहुत ज्यादा अच्छी नहीं होती या फिर अवेलेबल ही नहीं होती है। तो ऐसा सर्विस क्रिएट किया गया था सैटेलाइट की हेल्प से कि आप अगर कॉल करते हो, टेलीफोन से कॉल करते हो और आप ऑनलाइन ही, ऑनलाइन मतलब टेलीफोन के थ्रू ही आप जो है दवाइयाँ प्रिस्क्राइब कर सकते हो, प्रिस्क्राइब कर सकते हो, ठीक है ना। जिसके हेल्प से जैसे कि आपको बुखार हुआ है तो आप बात करोगे कि मुझे ऐसा ऐसा है, वो दवा का नाम बताएंगे, आप जाके ले सकते हो। तो ये सब चीज हो गया। तो टेलीमेडिसिन सर्विस हो गया, ट्रीटमेंट हो गया, एडवाइस मिलता था, जैसे काउंसलिंग बोलते हैं ना आज के डेट में, तो वैसे एडवाइस लेना, ट्रीटमेंट हो गया, ये सभी प्राइमरी हेल्थ केयर से ये सब चीजें मिल पाता था। और विलेजर्स को, खासकर जो गांव वाले रूरल एरिया के जो लोग होते थे, उनको काफी ज्यादा बेनिफिट मिलता था। और ये सभी चीज पॉसिबल किस वजह से हुआ था, because of this satellite INSAT, ठीक है। ये सब चीज आपको ध्यान में रखना है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। एक और छोटा सा आखिरी टॉपिक है, इसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, जिसका नाम है दोस्तों यहाँ पे टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस, ठीक है। तो और क्या-क्या टेक्नोलॉजी के हिसाब से हमारे इंडिया में प्रोग्रेस हो रहा था, ठीक है, Science & Technology पढ़ रहे हैं ना चैप्टर का नाम में, तो टेक्नोलॉजी के हिसाब से क्या-क्या प्रोग्रेस हो रहा था ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस की अगर बात करें तो हमारे इंडिया में रेलवे इंजन बनना शुरू हो गए। ये भी एक Science & Technology का ही कमाल है ना। सोचो यार, अंग्रेज ने सबसे पहले हमारे इंडिया में ट्रेन चलाई थी, कहाँ चलाई थी याद है? ठीक है, between Mumbai to Thane, Mumbai to Thane हमारा सबसे पहला ट्रेन चला था, पहली बार रेलवे ट्रैक बना के उसके ऊपर इंजन चला था और ट्रेन चली थी हमारी पहली ट्रेन। ये आपको ध्यान में रखना है, क्वेश्चन पूछ सकते हैं। लेकिन वो बात जाने तो हम बात कर रहे हैं कि इंडिया, इंडिया में खुद का इंजन क्रिएट करना, खुद का रेलवे इंजन बनाना, तो इसकी शुरुआत हो गई थी क्योंकि यार इंजीनियर्स को समझ में आ गया था किस प्रकार बनाया जाता है। तो रेलवे इंजन मैन्युफैक्चर होने लगे थे, बनने लगे थे, सोचो। और वहां पे एक चितरंजन लोकोमोटिव वर्क करके कंपनी थी, चितरंजन, ठीक है ना, चितरंजन रेलवे वर्क्स, ठीक है ना। तो चितरंजन रेलवे वर्क करके कंपनी था जो कि इस रेलवे इंजन को मैन्युफैक्चर करते थे, जो कि किसमें सेटअप किया गया था, ये सेटअप किया गया था चितरंजन लोकोमोटिव जो वर्क्स था, ये कंपनी चितरंजन, जो कि एक बर्दवान डिस्ट्रिक्ट में आ जाता है, कहां पे, वेस्ट बंगाल में, यानी पश्चिम बंगाल में एक जगह है, कहां पे, बर्दवान डिस्ट्रिक्ट। तो बर्दवान डिस्ट्रिक्ट में चितरंजन करके एक जगह है, वहां पे ही ये जो कंपनी है, जो फैक्ट्री है, इसकी शुरुआत की गई थी, इसीलिए इसका नाम जो है चितरंजन रेलवे वर्क्स रखा गया, जहां पे रेलवे के इंजन को बनाया जाता था, मैन्युफैक्चर किया जाता था। और वो इंजन डीजल के ऊपर रन करते थे, स्टीम वाले भी थे लेकिन डीजल के ऊपर मोस्टली रन करने शुरू हो गए थे। इलेक्ट्रिक इंजन भी थे, स्टीम इंजन भी थे, इलेक्ट्रिक आजकल रेट में तो आप देखोगे तो जितने भी चलते हैं वो सब इलेक्ट्रिक इंजन पे चलते हैं। पहले के जमाने में स्टीम इंजन होता था, स्टीम कोयला जला के, स्टीम से चला के वो इंजन चलता था। आपने देखा होगा ना पुराने पिक्चर्स में देखा होगा रेलवे का ट्रेन कैसे चलते थे, एकदम स्टीम से चलते थे, कोयला जला के। उसके बाद नॉर्मली जो है आजकल इलेक्ट्रिकल इंजन चल रहे हैं, फिर डीजल इंजन भी आजकल है, डीजल डालो उसके वजह से चलते हैं। सबसे ज्यादा तो इलेक्ट्रिकल इंजन यूज हो रहे हैं बेसिकली अगर बात करें तो। तो ये सब चीज हो गया। तो पहला जो डीजल इंजन मैन्युफैक्चर किया था डीजल लोकोमोटिव वर्क्स, जो कि वाराणसी में है, मतलब एक और कंपनी है जिसका नाम है डीजल Locomotive, diesel locomotive works, तो ये भी कंपनी है। तो सबसे पहला हमारे देश का पहला diesel engine, first diesel engine ये कहां पे बना था दोस्तों? इस कंपनी में बना था, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये कंपनी में बनाया गया था और ये परफॉर्म हुआ था वाराणसी में। और साथ ही में जब इंडिया ने बनाना शुरू कर दिया, तो इंडिया जब बनाना शुरू करता है वो बेच भी सकता है, तो इंडिया ने एक्सपोर्ट करना भी शुरू किया, यानी कि जो इंजन है वो खुद बनाते थे और दूसरे कंट्री को बेचते थे, जैसे कि अपने बाजू के कंट्रीज हो गए नेपाल, श्रीलंका, भूटान, म्यांमार, ठीक है ना, वियतनाम हो गया, बांग्लादेश हो गया, तंजानिया हो गया, ऐसे कुछ कंट्रीज को हम अपने इधर यानी कि हमारे इंडिया में ये रेलवे के इंजन हम बनाते थे और उनको एक्सपोर्ट करते थे, उनको बेचते थे, जिससे हमें प्रॉफिट भी मिलता था। यानी कि सोचो हमारा साइंस, इंडिया का Science & Technology इतना आगे बढ़ गया था कि हम जो है अब उसका इस्तेमाल खुद के लिए भी कर पा रहे थे और दूसरों के लिए भी कर पा रहे थे और उससे प्रॉफिट भी कमा पा रहे थे। तो ये इतने सारे टेक्नोलॉजी और साइंस के हिसाब से हम आगे बढ़ रहे थे धीरे धीरे, और धीरे धीरे आज आप देखोगे तो कितना आगे बढ़ चुके हैं हम लोग, ठीक है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो बस दोस्तों आज का फिर लेक्चर है यहीं पे मैं समाप्त करता हूं, क्योंकि इसके आगे और भी बहुत सारी चीजें हैं जो हम लोग आपके लिए लेकर आ जाएंगे हमारे अगले लेक्चर में, यानी कि लेक्चर नंबर 4 में फटाफट से लेकर आ जाऊंगा। और भी ऐसे बहुत सारी चीजें हैं Science & Technology के हिसाब से अगर हम बात करें कि सैटेलाइट का कम्युनिकेशन सेंटर किस प्रकार होता है, टेलीफोन सर्विस किस प्रकार होता है, टेलिक सर्विस क्या होता है, ये सभी चीज आगे जाके हम डिस्कस करेंगे हमारे चौथे लेक्चर, लेक्चर नंबर 4 में। आप लोग बस बने रहना हमारे साथ और अपना प्यार जो है दिखाते रहना, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूं और विदा लेना चाहता हूं आपसे। और आप लोग प्लीज मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा है कि नहीं। प्लीज हमें अपनी राय और सजेशन जरूर से कमेंट करना। और अगर वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा हो दोस्तों, तो प्लीज ये वीडियो को Like कीजिएगा एंड share जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर करो एंड बताओ दोस्तों कि कितना अच्छा चैप्टर है ये और कितना हम लोग को Science & Technology के हिस्ट्री के बारे में पता चल रहा है कि कब कौन सा चीज कब हुआ था, कहां हुआ था, रेलवे फैक्ट्री कैसे थी, पहला डीजल इंजन कहां खुला था, वाराणसी में। तो ये सभी चीज आपको इन्फॉर्मेशन मिला है, तो फटाफट से अपने दोस्तों को शेयर कर देना। एंड साथ ही में दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.